बिसमिल्लाइब रह्मान रहीम असलाम अलेकुम अमीर करता हूँ स्टुडेंट आप सब खेले से होंगे आज हम एक्सराइज नंबर 2.6 का कॉंसर नंबर 5 सॉल्ड करेंगे इससे फ्रीजिस वीडियो के अंदर हम कॉंसर नंबर 4 तक जो है वो सॉल्ड कर सुके हैं और आपसे रिक्वेस्ट है कि वो वीडियो आप लाजमी जाके देखें आई टैप पर तो अब स्टार्ट करते हैं हम इसका सुलिशन तो देखें बटें क्वेस्टन नंबर 5 के अंदर में क्या कहता है कैल्कुलेट आपने यहां पे हर वैल क्या है और जो चोथे नंबर पर आपने उसके कॉन्जूगेट से उसका मल्टिप्लाइफाइं करना है तो जली इसका स्टार्ट करते हैं तो चलितल पॉस्टन वीवन है जी इस इकवर टू माइनस आयोटा यानि आपके पास कंप्लेक्स नंबर में यह प्योर इमेजिनरी इसको हमने इस complex number के उपर हमने यह चारों की चारों प्रॉपर्टी जो है वो क्रू फाइंड करनी है जले हम इसका सुलिशन स्टार्ट करते हैं तो इसको हम अगर मैं complex number की फॉर्म के अंदर यहां पर लिखने हो ताकि आपके आपको तुरी से असानी हो जाए तो इससे हम यह हमारा given complex number है इसका अगर हम conjugate find करते हैं तो देखें हमारे पास क्या चीज़ आएगी तो इसका conjugate मेरे पास क्या हो जाएगा जीरो प्लस आयोटा simply यह चीज़ है मेरे पास कि जब मैंने conjugate मालूम करना है तो जो भी मेरे पास number है उसके जो imaginary part का जो sign है हमने उसको change कर देना है number 2 पे हमारे पास है z minus z conjugate वो देखेंगे तो जो हमारे पास क्या चीज़ बनती है अब यहाँ पे z मुझे मेरे पास given है zero minus iota इस में से हम minus कर देंगे इसके conjugate को जो अभी हमने यहाँ पे find out किया है वो है zero plus iota देखें पटे मारे पास क्या solution आता है तो अगर मैं open करना है तो मेरे पास zero minus iota minus zero minus iota आ जाएगा same आपको पता है zero as it इसको हमारे पास कोई value नहीं होती तो मारे पास minus minus plus तो मारे पास minus two iota आ जाएगा second part cancer थर्ड में हमने चीज फाइंड आउट करनी है वो है z sorry हमने यह c चीज फाइंड कर दी है तो अब हम b find करेंगे मैंने पहले minus कर दिया हमें पहले plus करने चुछीए था उचाने हम next step में प्लस कर लेते हैं यह मेरे पास हो जाएगा जी प्लस जी कॉन्जूगेट तो देखने हम इसे कैसे सॉल्ट करते हैं मारे पास यह आजाएगा zero minus iota plus zero plus iota जीरो मारे पास value जो है वो सेम उसको हम लिखें या ना लिखें तो हमारे पास सेम ही चीज़ है तो यहां से मेरे पास आजाएगा minus iota और plus plus iota जाएगा तो यहां से complex number z है उसको उसके conjugate के साथ multiply करवा देंगे तो हमारे पास यह हो जाएगा zero minus iota और multiply इसको करवा देंगे इसके conjugate से जो कहा है zero plus iota जीरो का multiply मेरे पास zero ही होगा और minus iota plus iota से multiply करेगा तो हमारे पास minus iota scale आ जाएगा तो इसकी value पूट करने से मेरे पास minus 1 आएगा जिससे यह मेरे पास answer one की equal निकल आएगा तो हमने इस complex number के उपर यह चारो condition true find करती है जी तो सुरण अब हम अपर second part solve करेंगे जिसमें हमें complex number given है z is equal to 2 plus iota तो बिटे देखते हैं हमने इसके अंदर first part जो हमारा solve करना है उसके अंदर हमने क्या find करना है कि इस z का conjugate find कर देना है तो देखते हैं इसका z conjugate क्या होगा z conjugate बिटे मेरे पास क्या जाएगा 2 minus iota simply iota का sign gene कर दिया number two पे है मेरे पास मैंने इस z plus z conjugate करना है यह जो मेरे पास जी है इसके अंदर इसके conjugate को add up कर देना है तो देखें मेरे पास two plus iota plus two minus iota जागा मेरे पास जिससे बन जाएगा ब्रैकेट ओपन करने से मेरे पास आजाएगा two plus iota plus two minus iota तो देखें बड़े इस iota plus minus cancel out हो जाएगा और two plus two four हमारे पास यहां से answer आजाएगा number c के ओपर हमें जो चीज़ find out करनी है वो है z minus z conjugate तो यानि हमने इस जो conjugate हमारे पास complex number है इसके conjugate को इसमें से minus करना है तो देखें बड़े ब्रैकेट ओपन करने से हो जाएगा two plus iota minus अंदर multiply करवाने से हो जाएगा minus two plus iota is equal to तो यहां में बड़े अब two आपके पास और minus two cancel out हो जाएगे और यहां से बेर पास two iota answer आजाएगा number d जो है मारे पास उसके अंदर हमने क्या करना है जी हमने इसके complex number को इसके conjugate में multiply करना है तो multiply करवारे तो में मिरे पास याद आएगा two plus iota into two minus iota यहां हमने identity पड़ी थी हमने last question के अंदर भी इसको बड़ी detail से पड़ा है कि मारे पास identity होती है a square minus b square equal to a plus b into a minus b तो यह बड़े मारे पास a plus b into a minus b की form के अंदर मजूद है इसको हम यहां पे convert कर देंगे to whole square minus iota square की form के अंदर बड़े यहां से मारे पास two का square फोरा जाएगा minus iota square मारे पास minus one होता है तो minus one अब इस minus one को अगर मैं minus से multiply करवाता हूँ तो यह बड़े मेरे पास जो है बन जाएगा plus one जिसे हमारे पास इसका अंसर five आजाएगा जी तो स्टुडेंट अब हमारे पास question number three को solve करनेगा तो यहां पर देखें हमें जो z given है वो devian की form के अंदर है तो हम यहां पे वहले क्या करते हैं कैसे devian form को solve कर लेते हैं जब हमारे पास यह नहीं यह a plus ib आयोटा की form के अंदर जब निकल आएगा तो असानी से हम इसके ओपर conditions apply कर भाइने तो चली बड़े ज़रा इसका solution निकाल लेते हैं मेरे पास क्या हो जाएगा जी इस इकवर टू बान प्लस आयोटा वन माइनस आयोटा डिवीन को solve करना मैंने previous question के अंदर आपको सिखाया है तो आई टैप पर जाकर अगर आपको नहीं आता तो उसको वीडियो को लाजबी दिखिए क्या होगा के साथ इसको मैं multiply भी करवा दूंगा और इसके पास a plus b whole square formula के से साथ अगर मैं इसको open करूंगो तो मेरे पास one आ जाएगा plus two iota आ जाएगा और plus iota square आ जाएगा divide में हमारे पास a square minus b square is equal to a plus b into a minus b वाले फार्मूली के according हम इसको लिख लेते हैं a square minus b square इस form के जर अब देखते हैं मारे पास के आंसर होगा देखें मारे पास one plus two iota और divide में हमारे पास यहां पर आ जाएगा minus one और divide अगर हम इसको करते हैं तो मारे पास यह बन जाएगा one whole square minus iota square की जगह minus one आ जाएगा यहां इसको थोड़ा सा अगर यहीं पर simplify कर लें तो यह हमारे पास one का square बन आ जाएगा और iota square minus one minus से multiply कर वाके plus one बन जाएगा यहां से प्लस माइनस से हमारा जो one है वो cancel हो जाएगा और यहां पर आ जाएगा two iota divided by one plus one two आ जाएगा is equal to two से two cancel out हो जाएगा तो हमारे पास यहां से answer iota निकल आएगा तो उसके बाद जो आपका एक complete question है student वह आपके पास question number five के part number one की तरह हो जाएगा क्योंकि हमने जब इसको solve किया तो मुझे यह form मिली zero plus iota form के अंदर अब मैं इसको जब solve कर लूँगा तो मेरे पास same जैसे हमने question number one के अंदर solve किया था माइनस आयोटा को लेके से उसी तरह से इसको find out कर लेंगे जल्दी से इसका solution निकाल लेता है जिरो plus iota से मेरे पास आजाएगा zero minus iota अब मैं z plus z conjugate निकालता हूं तो मेरे पास zero plus iota plus zero minus iota आजाएगा विटें यहां से मेरे पास zero plus iota plus zero minus iota आजाएगा minus plus cancel out होने से यहां से मुझे zero मिल जाएगा उसके बास हम z minus z conjugate find out करेंगे जो बनेगा zero plus iota minus zero minus iota आजाएगा यह मेरे पास बन गया zero plus iota minus zero minus minus मेरे पास plus हो जाएगा और यह हमारे पास आजाएगा यहां से two iota उसके बात लास है मारे पास third part जो है हमने एक जी को जी कॉंजूगेर से multiply करना है यह जाएगा जी प्लस iota into z minus iota आजाएगा यह जीरो minus iota जाएगा जीरो का स्केर मेरे पास 0 मिलने वाला है minus iota का स्केर मेरे पास iota स्केर आजाएगा minus into minus 1 हमारे पास answer 1 मिल जाएगा जी तो स्टुडेंट अब हम अपने part number 4 तरफ बढ़ रहे हैं तो यहां भी देखें मारे पास जी गिवन है वो इसी फॉर्म के इंदर अच्छा यह confusion student मैं आपको बता दूँ जब आपने वी last question solve किया उसके अंदर जब मैंने 0 को लिखा तो मैंने 0 plus iota की form के अंदर लिखा तो बटे आपको पता है 0 plus iota iota ही होता है यह आप answer देके इसमें आपको confusion ना हो इसलिए मैं आपको बता रहो यह form बताने का असर में लाइक यह आपके पास हो जाएगा 0 plus iota b के अंदर आपको आदे 0 minus iota यह c के अंदर आपको simply कर दिया जाए कि minus iota वह आपने वहाँ पर बताना होता है कि आपके पास जो complex number है इसकी correct form कौन सी है तो simply इसमें यह है कि आपके पास जो real part है इसका 0 है इसकी वज़ा से इसे हम 0 minus iota लिख सकते हैं लेकिन आपने जो मैंने question के अंदर आपको यह चीज़ करवाई है वहां पे सिर्फ 0 plus iota लिखा है तो equal में आप उसको क्योंकि 0 के अंदर आपको प्लस करते हैं तो answer आपके पास कोई change नहीं आता उसके अंदर तो यहांपे 0 plus iota आपके पास simply iota ही आजाता ह है जालें अब इस question की solution की तरह हम move करते हैं तो देखिए सबसे पहले मैं क्या करता हूं इसकी division form solve कर लेता हूं ताके हमने जो condition apply करनी है हमको apply करने मुझे असान ही हो तो यह हो जाएगा z is equal to 4 minus 3 iota divided by 2 plus 4 iota और इसको multiply और divide करवाना है इसके conjugate से यह जाएगा 2 minus 4 iota यह form मेरे पास बन जाएगी अब देखिए हम इसको multiply करवाएंगे यह बन जाएगा 4 minus 3 iota into 2 minus 4 iota divided by 2 plus 4 iota into 2 minus 4 iota मेरे पास यह form है अब हम इसको solve करते हैं तो देखिए हम इसको multiply करवा जाते हैं यहाँ पर direct multiplication कर लेंगे 2 multiply 4 मेरे पास 8 आजाएगा 4 multiply minus 4 minus 16 iota जाएगा minus 3 iota जब 2 से multiply करेगा minus 6 iota जाएगा तो minus minus plus हो जाएगा 4 3 times 12 iota scale मिल जाएगा मिल जाएगा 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 उसके बाद हमारे पास जो identity है इसको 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 मैं यहाँ पर लेख सकता हूँ 2 square minus 4 iota scale आजाएगा मेरे पास देखिए यह क्या होगा मेरे पास सब्सक्राइब करता हूँ तो minus 1 plus 12 से multiply करेगा यह इसको बना देगा माइनस 12 और डिवाइड में मारे पास आजाएगा टू का स्केर बिटे 4 आजाएगा माइनस 4 का स्केर 16 आजाएगा आयोटा स्केर की जगा माइनस 1 आजाएगा इसी माइनस 1 को अगर मैं माइनस 16 से multiply करवाता हूँ तो बिटे ही मेरे पास से प्लास 16 मत जाता है क्या जाता है निन और मेरे पास या जाएगा माइनस 4 22 आजाएगा में माइनस 12 में मिल्पास माइनस 4 आ जाएगा और डिवाइड इस वायडि वाय पर अब करता हूँ सेपरेटली तो फो डिवाइड बाइ ट्वेंटी माइनस ट्वेंटी टू बाइ ट्वेंटी आयूता आजाएगे मेरे पास यहांसे देखें मैं इसको मैं कैसल आउट कर सकता हूं फोर वान टाइम्स और फोर फाइव ताइम्स इसी तरह आपके पास तू एलेवन टाइम और इलेवर टू टैन टाइम्स मेरे पास आजएगा माइनस वान ओवर फाइव माइनस इलेवन बाइटेन आयोटा तो यह है जो मारे पास इसकी एपर एप्लास बी आयोटा फोम होगी इसी के ओपर हम कोशन के जो हमारा है उसकी कंडिशन अप्लाइब करेंगे यह वाज़र का माइनस उन ओवर पाइप माइनस इलेवन बाइटेन आयोटा तो चेलिए एम सिंप्ली इसके ओपर अब कंडिशन अप्लाइब करते हैं तो सबसे पहली कंडिशन है मैंने इसका कॉंजूगेट फाइंड आउट करना है तो कॉंजूगेट क्या होगा जी माइनस वान ओवर फाइव प्लस एलेवन बाइटन आयोटा ठीक है आयोटा वाली वैलिव का जो है हमने साइन चेंज कर दिया उसके बाद जी प्लस जी माइनस 1 ओवर फाइव प्लस 11 बाल टैन आयोटा यहां से स्क बन जाएगा त्क्यमिंग मरें गया है हमने सेखनी प्लस कर रहे हैं इस होगा मारइनस वन ओवर फाइव गो सलिए सब सबसे पहते है लिठ्हय हूं यहां पर यह वैलिये वैल्यू पास माय पास त्सक्रदेकि प्लास माइनस हो जाएगा और माइनस वान माइनस वन क्या हो जाएगा यहां से उसके पार जो नेक्स हमने करना है वह करना है जी माइनस जी कौन जोगे तो मैं यहां पर इसको लिख रहा हूं पटे जी की वैलुव मेरे पास आजाए गए सब्सक्राइब यहीं प्लस हो जाएगा और यह माइनस और यह पास वह जाएगा तो मंट्लिप्लाइब सब्सक्राइब करना है यहां से मेरे पास आ जाएगा यहां से मेरे पास अब हमने प्रूब करना है वह हमने करना है कि इसका हमने प्रोड़क्ट फाइंड कर देना है यानि जी मुल्टिप्लाइजी कॉंजुगेट फाइंड करना है तो देखिए वह मेरे पास क्या आएगा से मैं लिख लेता हूं यह मेरे पास आ जाएगा माइनस वान ओवर फाइव माइनस एलेवन बाइटन आयोटा इंटू माइनस वान पाइफ प्लास एलेवन दाई टेन आयोटा के अंदर आ जाएगा अब इसकी प्रोड़क्ट कर्ते हैं मेरे पास क्या आएगा फार्मूला की कोडिक मेरे पास क्या जाएगा ही माइनस वान ओवर 5 पास का भूल स्केर माइनस 11 बाई 10 आयोटा का वों स्कीर आजिए म हां से आ और 10 पास के रहागा यह जाता है पलस बन जाता है आप हम इसको सॉल कर लिते हैं लिए तो और 4 से multiply करता हूं तो मेरे पास 100 आज़ता है तो उस 4 को बटे हम इस fraction की numerator में भी और denominator दोनों में multiply करेंगे तो 4 1 times 4 आ जाएगा और 4 25 times मेरे पास 100 आ जाएगा क्योंकि basic aim है हमारे पास कि हमने denominator वाली value को plus करना है यानि स्वरी उसको हमने 100 बनाना है यह 121 divided by 100 आ जाएगा इसके बाद जब हम इसको solve करेंगे यह 100 और 4 प्लास 121 मेरे पास 125 बन जाएगा अगर हमें अब हम इसे 525 के टेबल में कैंसल आउट करें तो बटे यह 25 के टेबले 25 5 टाइम्स मेरे पास 125 आजाएगा और 4 टाइम्स मेरे पास यहां से 100 आजाएगा और यह हमारा रेक्वाइड आंसर होगा यह भी हमारा पास एक हमारा आंसर होगा माइनस टू बाइब भाइब भी हमारे एक आंसर होगा और माइनस इलेवन बाइब न आउटा माइनस इलेवन यहां से आंसर होगा अब हम सॉल्ब करेंगे कोसर नमबर 6 जिसके अदर हमें स्टेट्मेंट गिवन है कि इफ जी इस इक्वल टू प्लस टी आयोटा एंड डवी इस इक्वल टू पाई माइनस फॉर आयोटा यहां पर हमें दो कंप्लेक्स नमबर्स गिवन है तो कहता है सबसे पहले क्या करना है तो देखते हैं मारे पास दी अधिलिव क्या होगा जी प्लस डवी ओगर मैं करूं तो दी मेरे पास गिवन है टू प्लस ट्री आयोटा प्लस W मारे पास गिवन है 5-4 ऐटा हमने इनको एड़ आप करना है तो देखें अगर प्लस 3 ऐटा प्लस 5-4 ऐटा की पॉंप के नदर आ जाएगा अब देखें प्लस 5 मेरे पास 7 आ जाएगा और सच दो प्लस 3-4 प्लस्ड माइनस मायनस आज जाएगा तो फोल माइनस 3 फ्ले के पास और आगा अब एटा की आप आइफें है के ऐ सब्सक्राम सीन Els चेंज कर देएगे वक पर वक हंनाए अब हमें प्रूवकण साइड निकल आई है आप हमने प्रूव करनी है इसकी राइट हैंड साइड तो चले हैं राइट हैंड साइड मेरे पास क्या होगा इसी तरह मेरे पास यहां पर 5-4 आयोटा और इसका conjugate मेरे पास आ जाएगा 5-4 आयोटा अब इन दोनों डिजर्ट को सम करना है इन दोनों को प्लस करना है तो देखते में अर पास क्या आशर आएगा इसका सबसे पहली वैल्यू है मेरे पास 2-3 आयोटा प्लस 5 फ्लस 4 आयोटा यह वैंगे वैल्यव ओपन करते हैं 2-3 आयोटा प्लस 5 प्लस 4 आयोटा आ जागे मेरे पास तो देखें प्लस 7 फाइगा और 3 आयोटा प्लस 4 आयोटा यहां से मेरे पास क्या निकल आएगा प्लस माइनस होता है तो बड़ी वैल्य मेंस होने को जाएगा तो वो हमारे पास यहां पर जो मारी लेफ्ट हैंड जाएगी और अगर हम यहां पर इसके पार्ट नुमर को इक बात करें तो यहां पर चेंज क्या आरहा है वो यहां पर प्लस की जगह हमने माइनस करना है इसी के अंदर चोटे-चोटे चेंजिस करके मैं आपको इस काम से बता देता हूं तो प्लस हो जाएगा तो आप देखेंगे यहां पर मैंने माइनस करना है तो मैंनस करने से देखते मेरे पास क्या बैस करने से चेंज हो जाएगा यहीं माइनस हो जाएगा और ये भी माइनश हो जाएगा हम फी क्या ज़िए जाने वालत है कि इसको थोड़ा साelt आए और सब्सक्राइगा और सब्सक्राइग अब Express नियुक्त तो यह में इसका कॉंजूगीर नवीं stand घोटाएगा ओजैगा है और हमड़ी पासांज़ तो यह कोंजूगेट choosing find out करते हैं तो मेरे पास माइनस 3 माइनस 7 आयोटा आजाएगा जिसके दरीए से हमारी ये दोनों साइड जो है वो इक्वल पूड हो जाएंगी जी सुडेंट अब हमने फ्रड पार्ट के ओपर हमने प्रोड़क्त की जो प्रॉपटी है वो अप्लाई करनी है तो देखें हैं मारे पास कैसे इसका अंसर ने लिए आज देखें हैं सबसे पहले इसकी भी हम लफ हैंड साइड सॉर्व करते हैं जो के मारे पास Z multiply W अब conjugate के बिगार पहले solve करते हैं बाद हम इसका conjugate हम ले लेंगे तो देके बटे मारे पास Z की value है 2 plus 3 iota into 5 minus 4 iota जो के मारे पास इस W की value है अब इनके हम product find करते हैं तो बटे मेरे पास आदेगा 2 into 5 minus 4 iota ठीक है रियर पार्ट को पूरे complex नमर से multiply करेंगे और next हमारे पास plus 3 iota उसको में लिखेंगे 5 minus 4 iota के साथ product record करेंगे 2 5 times 10 आजाएगा मेरे पास 2 4 times 8 iota आजाएगा और plus 3 5 times 15 iota और plus minus minus 4 3 times 12 iota scale आजाएगा मेरे पास आव शूरून हमें next कर करना है हमने यहीं पे अगर्टोन में चेंज कर दूँ इस iota scale की जगह मैं minus 1 पूट कर देता हूँ नेक्स अप में तो उस minus 1 को जो पिटे आप multiply करवाएगे minus 12 से तो हमारे पास बन जाएगा plus 12 ओके तो हम इसे कैसे लिख सकते हैं देखें आप real part में real part plus करें तो पिटे हमारे पास यहां पर क्या देगा 12 में हम 10 प्लस करें तो हमारे पास यहां पर आजएगा 22 और यह plus minus minus बड़ी value के साथ पिटे हमारे पास plus है तो 7 आयोटा यह हमारे पास इसका product आजएगा अब हमने पीज क्या find करनी है हमने इसका conjugate find करना है तो पिटे जी इसका conjugate क्या हो दाएगा हमारे पास 22 minus 7 आयोटा यह हमारे पास left hand side निकल आएगी अब हम मालूम करेंगे right hand side को उसमें पिटे क्या है हमने पहले दी का separate conjugate लेना है और डव्यू का separate conjugate लेना है तो देखे जी conjugate मेरे पास क्या होगा वो मिरे पास आजाएगा देखें जी की value 2 plus 3 आयोटा है यह मिरे पास आजाएगा 2 minus 3 आयोटा इसी तरह डव्यू का जब हम conjugate लेंगे तो वो है हमारे पास 5 minus 4 आयोटा वो आजाएगा 5 plus 4 आयोटा अब last question हमने क्या करना है इसकी product find करने है तो जीसकी product क्या होगी Z conjugate multiplied by W conjugate तो अब देखें है मुसकी value क्या आएगी मैंटे भी मारे पास इसको लिख लेता है 2 minus 3 आयोटा into 5 plus 4 आयोटा लिख लेता है product इसी निकार लें तो मैंटे मारे पास किस form गया देगी 2 into 5 plus 4 आयोटा और next time मारे पास minus 3 आयोटा इसको multiply कर देंगे अपने complete complex number से 5 plus 4 आयोटा के साथ अब next देखते है मैंटे 2 5 times 10 आजाएगा plus 2 4 times 8 आयोटा मिल जाएगा minus 3 आयोटा multiply करने से 15 आयोटा और plus minus 3 4 times 12 आजाएगा और आयोटा scale की जगा प्रोडक्ट करें minus 1 को आप प्रोडक्ट करें तो आपके पास ये plus 12 आजाएगा तो देखते हैं इसकी प्रोडक्टर के हमारे पास क्या निकलेगी 10 plus 12 हमारे पास 22 आजाएगा और plus minus minus बिटे minus 7 आयोटा आजाएगा और इस तरह से हमारी left hand side जो है वो राइट hand side के equal prove हो जाएगी जी सोड़ पार नमबर 4 के अंदर हमने डिबीन find out करनी है तो इसी तरह से हम solve करेंगे इसकी left hand side लेंगे और मारे पास आजाएगा z divided by w इसको बिटे लेके हमने इसको solve करना है तो देखें मारे पास क्या value आजाएगी 2 की value आजाएगे 2 प्लस 3 आयोटा divided by w की value माहा से मारे पास 45-4 आयोटा आजाएगी अब डिबीन को solve करने का मैंतर हम previous question के अदर बहुत अच्छी तरह से सीच चुके हैं तो यहां पर क्या करेंगे इसके conjugate के साथ हम multiply भी कर देंगे और divide भी करवा देंगे इस value प्लस 4 आयोटा ओके बेटें तो अब इसको next इससे form के अदर लिख सकते हैं तो देखें आप इसको लिख सकते हैं एज प्रोडुक्त की फॉर्म के अदर 2 प्लस 3 आयोटा इन्टू 5 प्लस 4 आयोटा divided by 5-4 आयोटा और 5-4 आयोटा की फॉर्म के अंदर आप उपर वाली वाली वैल्यू देखेंगे डिफरेंट है तो हम इसका प्रोडुक्त करेंगे सब्सक्राइब करने का तरीका हम बार बार सी क्वेशन के दरी क्या होदाएगा मेरे पास 2 इंटू 5-4 आयोटा और imaginary पार आपकर पास आज आज देगा प्लस त्री आयोटा इसकी प्रोड़क्ट हम निकाल देंगे 5 प्लस 4 आयोटा के साथ और डिवाइड भीटे ही हमारे पास यह हमारे पास जो आइंटिटी है उसको अप्लाइ करेंगे करेंगे एंटिटी प्लस बी उसके कोडिंग यह पास आजाएगा 5 होल स्केर माइनस 4 आयोटा होल स्केर आजाएगा देखते हैं इसकी हम प्रोड़क्ट फाइंड करता ही हो जाएगा झाल टुओ फैंट थैंट राजाएगा और पूस वोड़क्ट ऐँट वालो है उसके और उसके कुह अच्छी तना से जानते ऋवो क्या है हो यहां पर इसकी क्रते है minus 1 यहाँ उपर भी और नीशे भी अब इस minus 1 को जब multiply करहाऊँगा तो पेटे यह मेरे पास क्या बन जाएगा minus 12 और इस minus 1 को minus 4, 4 से multiply करहाऊँगा तो यह मेरे पास बन जाएगा plus 4 तो अब देखने पेटे सिसका final answer क्याएगा 10 minus 12 यहां से महर पास बन जाएगा प्लस 23 आयोटा डिवाइड में बिटें जी आपको पास आ जाएगा 25 प्लस 4 आ पर पास 29 आ जाएगा अब हमारा नेक्स काम क्या है इसको हमने separate form के एप हमने इसको लिखना है अपनी फॉर्म जो एप्लस बी आयोटा फॉर्म के अंदर तो यह वह जाएगा बिटे माइनस टू डिवाइड़ बाइड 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 ट्वंटी नाइड प्लस 23 डिवाइड बाइड बाइड है तो इसका conjugate जब इसके ओपर अगर हम अप्लाई करते हैं तो इसका conjugate मेरे पास आजाएगा माइनस टू बाइड ट्वंटी नाइड यह हमारे पास हमारी लेफ्ट हैंड साइड का आंसर आजाएगा अब सेकंड पार्ट के जब हमने इसकी राइट हैंड साइड मालूम करनी हैं तो right hand side को हम solve करते हैं जो के हमारे पास z conjugate divided by w conjugate तो बाइड हमेले पास पूट करते हैं तो देखिए हमारे पास जो हमारे पास z की value थी वह होती 2 प्लस 3 यहां पर फैंसर कर लेंगे जी की वैल्यू हमारे पास है 2 प्लस 3 आयोटा और डब्लीव की वैल्यू है 5-4 आयोटा यहां पर हमने इसके जह्णों के साथ multiplier धिक्रेंगे और divide बहर है तो देखर में गइंगे आपके पास product बन गयी रेए जी two minus three आयोटा यह minus three I'll défin 25 माइनस व्र ऑड़ा और ड्लस 5 प्लस 4 iota into 5-4 आयोटा इसके पर ठीक्रण्वाइड फाइंद राइन आ जाएगा मिरे पास 2 minus 4 iota times आपके पास minus 8 iota आजाएगा, अब minus 3 iota को multiply करेंगे, मैंटे आपके पास minus 15 iota, minus minus plus हो जाएगा, 3, 4 times 12, और iota scale आजाएगा यहां से divide में मैं आपके पास देखें, हमारा formula जो identity है, हमारी हम वही apply करेंगे, वो यह हमारे पास बन जाएगा, 5 whole square minus 4 iota whole square, हम देखते हैं, जी, इसकी values put कर लेता है, हमारे पास क्या values आती है, इसकी sorry, last question के अंदर हमारे पास, जो mistake है हमने यहां पे, जब इसको open किया था, तो port आपके पास यहां पे 16 आएगा आपके पास बन जाएगा 16 16, तो 16 को हम प्लस करेंगे 25 के साथ, तो हमारे पास यहां पे देखते हैं, क्या चींज आएगा, तो बटे आपके पास 6 प्लस 5, 11 आजाएगा, और 1 प्लस 3, यहां पे 41 आएगा, और यह हमारी mistake है, हम उसे correct करेंगे, यहां पे भी बन जाएगा हमारी चीज को, तो बटे यहां पे आयोटा स्केर की वैलू, यहां पे आजाने से हमारे देखते हैं, क्या चींज आता है, यह जो आएगा 10, क्या होगे है, 12 माइनस 22 आजाएगा, माइनस 2, और माइनस माइनस प्लस होने से मेरे पास बन जाएगा, माइनस का, 23 आजाएगा, और डिवाइड में हमारे पास आजाने माले है, यहां पे 25 प्लस 16, 41, इसको A प्लस B आजाएगा, इस तरह से मारे यह लेफ्ट हैंड साइड जो है, वो राइट हैंड साइड के एक वल प्रूव ओड़ जी तो विड़े अब हम पार्ट नुबर 5 जी तरफ मूब कर रहे हैं, यह जो हमने लास्ट फॉर पार्ट की हैं, उनसे थोड़ा सा यूनीक लग रहा है, लेकिन इसमे कोई खास उतनी बात है ने, तो अब बस लिखने में आपको स्टेट्मन के तौर पर आपको डिफ्रन लग रहा होगा, अब हम इंशाला तो इसको सॉल्प करेंगे, तो आपकी जो कंफीजन है वो बिलकुल दूर हो जाएगी, तो देखें इसका स्लूशन मारे पास क्या इसके लिए हमें रेकवाइड है यहां पर जी प्लस जी कॉंजुगेट, तो जैसे के बटे मेरे पास गिवन है जी इस एक्वल टू टू प्लस टी आयोटा, तो बटे इसी तरह मेरे पास यहां पर इसका कॉंजुगेट क्या बन जाएगा, अब अच्छी तरह से जानते हैं जी माइनस ट्री आयोटा हमारे पास इसका कॉंजुगेट बन जाएगा, अब बटे हमें क्या चाहिए हमने इसके कॉंजुगेट को एड़ अप करना है, प्लस करना है बटे तो देखे मारे पास क्या आएगा, टू प्लस ट्री आयोटा, प्लस टू माइनस ट्री आयोटा आ जाएगी इससे आपके पास यहां पर आजाएगा 2 x 2 आजाएगा अब लिए तो फॉर्म के अंदर अगर हम इससे लिखने तो मारे पास यह 4 आ जाएगा अब नेस्ट चीज में बटे क्याता ही है कि हमें पास 1 by 2 से multiply करवाना है हमने इस 2 प्लास जी प्लास जी कॉंजूगेट की वैल्यू को बटे अगर मैं इसको multiply गरवाता हूं 1 by 2 के साथ तो देखें मेरे पास 2 1 times 2 और 2 2 times 4 cancel out हो जाएगा तो देखें मेरे पास यहां पर यहां पर आंसर आया है वो इस जी का जो मारे पास यहां पर जी है इस जी का पास इसी तरह हम इसमयों भी यह फिर मारा प्रूब हो जाएगा लिए अब हम जो है मारा इस क्वेश्प सथ्जूगेट को तू आइठ करते हैं तो आपके पास जो इस जी का पार्ट आंसर में आएगा तो चले जी हम इसको चेक करते हैं कि यह जो हमें कंडिशन दी रही है को ट्रू है इसी है हमारे पास प्लस थ्री आयोटा और इसका कॉंजूगेट जैसे पहले भी निकाल दा है तो थोड़ा सा आप भी मैंड में लाया करें कि यहां पर नेक्स्ट क्या आने वाला है तो यहां पिटे टू माइनस थ्री आयोटा बन जाएगा मेरे पाद अब इस कंडिशन के लिए सबसे पहले जो ब्रैकिट का पोश्चन है वह सौर्व करेंगे वह बिटे क्या होगा जी माइनस जी कॉंजूगेट यह बन जाएगा टू प्लस थ् अबलड़ कि आयोटा वैद्टे देख्यें अमेरे पास यह एक्सला हो जाएंगे तो यहां से मेरे पास सब्वर्ण करना है वाइन तो मेरे पास आते का सी माइनस जी कॉंजूगे जबन जाए वान ओवर टू आयोटा और सिक्स अईटा अब देख्यें थे मोर्रा सब्सक्राइब तो सब्सक्राइबिया तो यह के दो मुताबिर हों तो राँग है उसको एप कि मारे पास student ये आपके पास imaginary of z नहीं आया है तो मैं इप करता हूं student में आपको समझाने में कामियाग हुआ हूँगा तो गलती जो इस question के अंदर है मारे पास last question के अंदर हुई है तो अगर किसी तरह किसी प्रीवेस वीडियो के अंदर या आने माली वीडियो के अंदर अगर कोई